प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में मैं डॉक्टर नीलेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम पाठ 24 छंदांशी के द्वितीय भाग का हम अध्ययन करेंगे। पिछले भाग में हमने छंद के अंतर्गत जो अन्य छंदों का इंद्रवज्रा आदि एकादशाक्षर और द्वादश अक्षरों वाले छंदों का हमने अध्ययन किया। प्रस्तुत भाग में हम द्वादश अक्षरों वाले अन्य छंदों का भी अध्ययन करेंगे। द्वादशाक्षरावृत्ति, द्वादश अक्षर वाले छंदों में एक छंद महत्वपूर्ण छंद है, द्रुत विलंबित छंद। द्रुत विलंबित छंद का लक्षण है द्रुत विलंबित माह नभौ भरौ, अर्थात नभौ भरौ। यह महत्वपूर्ण है। यह जो लक्षण में जो ये वर्ण है, अक्षर है, नभौ भरौ, यही गण है। नगण, भगण, भगण और रगण, ये चार गण हैं। पहले ही बताया गया कि यह वर्णिक छंद है और वर्णिक छंद के प्रत्येक गण में तीन अक्षर होते हैं और अगर ये चार अक्षर हैं, चार गण हैं, तो अर्थात बारह अक्षर हो गए। और समवृत्त छंद है, इसलिए प्रत्येक चरण में बारह अक्षर ही होते हैं। इसके लक्षण के व्याख्या को देखते हैं कि इस छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः नगण, भगण, भगण, रगण होता है। यह एक समवृत्त छंद है और इसके प्रत्येक चरण में द्वादश मात्राएं होती हैं एवं पाद के अंत में अर्थात इसके चरण के अंत में यति होता है। इसके श्लोक को देखते हैं। श्लोक में हम लक्षण घटित हुए हैं उसको हम देखने का प्रयास करेंगे। श्लोक है द्रुतगतिः पुरुषो धन भाजनम भवति मंदगतिश्च सुखोचितः। द्रुत विलंबित खेलगतिर्नृपः सकल राज्य सुखं प्रियमश्नुते। यह इस छंद का लय है। आप लय से भी छंदों को पकड़ सकते हैं, पहचान सकते हैं और यह अभ्यास से आप लोग अवश्य सीखेंगे। अब इसमें हम इस श्लोक में छंद के लक्षण को घटाएंगे। तो नभौ भरौ, नभौ में न है नगण, नगण में तीनों अक्षर लघु होते हैं, तो द्रुत गति है पुरुषो धन भाजनम।
इसमें देखेंगे पहले नगण है, तीन लघु वर्ण है। भगण में भानस अर्थात जिसका प्रथम अक्षर दीर्घ होता है तो भगण के तीन अक्षर में भानस अर्थात प्रथम अक्षर लघु दीर्घ और अंतिम दो अक्षर लघु है। पुनः भगण है अर्थात दीर्घ और लघु लघु और अंत में रगण है, नभौ भरौ। रगण में रगण का जो गण चिन्ह है वह है दीर्घ लघु दीर्घ। यही चिन्ह बाकी के तीन चरणों में भी आप स्वयं से अभ्यास करके देख सकते हैं। अगले श्लोक की तरफ हम बढ़ेंगे, अगले छंद की तरफ। अगला छंद है भुजंग प्रयात छंद। इसका नाम ही है भुजंग प्रयात, कि भुजंग के समान प्रयात गति वाला, चाल वाला जो छंद है उसको भुजंग प्रयात छंद कहते हैं। जैसे सर्प कुंडली अपने कुंडली के सहारे आगे बढ़ता है, वैसे ही यह छंद भी उसी की भांति आगे बढ़ता है। अर्थात जैसे सर्प तेजी से आगे बढ़ता है, वैसे ही यह श्लोक भी, यह छंद भी जब हम इसको छंदगान करते हैं तो यह भी उसी तरीके से द्रुत गति से आगे जाता रहता है। इस छंद का लक्षण है भुजंग प्रयातम चतुर्भिर्यकारैः, अर्थात इसमें चतुर्भिर्यकारैः चार यकार पाए जाते हैं। अर्थात इस छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः चार यगण होते हैं। चार यगण मतलब यगण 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 होता है। यमाता, इसका जो चिन्ह है लघु दीर्घ दीर्घ, ये यगण का चिन्ह है। तो इसके चारों चरणों में यगण ही होता है, चार यगण होते हैं। यह एक समवृत्त छंद है। इसके प्रत्येक चरण में द्वादश मात्राएं होती हैं एवं प्रत्येक चरण के अंत में यति होता है। भुजंग प्रयात जैसा बतलाया गया है, वर्णिक छंदों का हम प्रयोग कर रहे हैं, तो यह एक वर्णिक छंद है। अब भुजंग प्रयात छंद का हम उदाहरण देखते हैं। इसका उदाहरण है न तातो न माता न बंधुर्न दाता न पुत्रो न पुत्री न भृत्यो न भर्ता न जाया न विद्या न वृत्तिः ममैव गतिस्त्वं गतिस्त्वं त्वमेका भवानी। यह एक स्तोत्र है और संभवतः प्रायः जो भी स्तोत्र है वह इसी भुजंग प्रयात छंद में है। हम नमामि शमीशान जो महत्वपूर्ण शिव की स्तुति की गई है वह भी भुजंग प्रयात छंद में ही उसका भी वर्णन है। अब भुजंग प्रयात छंद का जो लक्षण है उसको हम प्रस्तुत श्लोक में घटाते हैं। कर रहे हैं चतुर्भिर्यकारैः, यकार का चिन्ह, यगण का चिन्ह आपको ज्ञात है कि जिसका यगण में प्रथम अक्षर लघु और अंतिम दो अक्षर वर्ण दीर्घ होते हैं। तो य माता लघु दीर्घ दीर्घ, और यही चिन्ह पूरे श्लोक में प्रत्येक चरण में लगा हुआ है, लघु दीर्घ दीर्घ, लघु दीर्घ दीर्घ और लघु दीर्घ दीर्घ। न तातो न माता न बंधुर न दाता। तो प्रत्येक चरण में बारह अक्षर हैं और प्रत्येक चरण में कौन सा गण है? एक ही मात्र गण का प्रयोग है इसमें, यगण। तो भुजंग प्रयात छंद का जो सामान्य लक्षण है वो आपको बतलाया जा चुका है। प्रस्तुत श्लोक के माध्यम से आप अन्य श्लोकों को भी अभ्यास करने का प्रयास करेंगे। अगले छंद की तरफ हम बढ़ते हैं। अब हम चतुर्दश अक्षराह वृत्ति अर्थात चौदह वर्ण वाले छंदों के विषय में अध्ययन करेंगे। वह चौदह वर्ण वाले छंद कौन कौन से हैं? चौदह अक्षर वाले छंद, जिसमें प्रमुख छंद है बसंत तिलका छंद। बसंत तिलका छंद का लक्षण है ज्ञेयं वसंत तिलका तभजा जगौगह, अर्थात तभजा जगौगह, यह जो भाग है यही इस बसंत तिलका छंद का लक्षण है। अर्थात इस छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः तभजा में तगण, भगण, जगण, पुनः जगौगह, जगौगह में जगण और गौगह अंत में दो गुरुवर्ण प्राप्त होता है। अर्थात बसंत तिलका छंद के प्रत्येक चरण में क्रम से तगण, भगण, जगण, जगण और अंत में दो गुरुवर्ण होता है। यह एक समवृत्त छंद है। प्रस्तुत लक्षण को उदाहरण में घटाते हैं। उदाहरण है, बहुत ही सुंदर श्लोक है और इसका लय है निंदन्तु नीति निपुणा यदि वास्तुवन्तु लक्ष्मीः समाविशतु गच्छतु वा यथेष्टम्। अद्यैव वा मरणमस्तु युगान्तरे वा न्यायात् पथः प्रविचलन्ति पदं न धीरा। प्रस्तुत श्लोक में बसंत तिलका के जो लक्षण है उसको हम घटाएंगे। तो लक्षण क्या है, पुनः एक बार स्मरण करते हैं। ज्ञेयम बसंत तिलका तभजा जगौगह, तगण, भगण, जगण, जगण और अंत में दो गुरुवर्ण है। इसको हम प्रथम चरण में घटाते हैं कि तगण, तगण का चिन्ह है जिसका अंतिम अक्षर लघु हो, तो दीर्घ दीर्घ लघु। निंदंतु में आप देखेंगे, निंदंतु में नी को दीर्घ क्यों किया गया? क्योंकि उसके आगे वाला जो वर्ण है वो संयुक्ताक्षर है और पूर्व के श्लोक में आपको बतलाया गया है कि संयुक्त अक्षर के पहले वाला वर्ण अगर लघु है तो वो दीर्घ हो जाएगा और दीर्घ है तो वो दीर्घ ही रहेगा। यहाँ पर निंदंतु में नी जो है, नी के आगे वाला अक्षर दीर्घ है तो नी भी स्वतः दीर्घ हो जाएगा। और द जो है वह लघु है, लेकिन उसके भी आगे वाला अक्षर संयुक्ताक्षर है, इसलिए यहाँ जो आधा न और द है वह भी दीर्घ हो जाएगा। और अंतिम जो नंतु है, निंदंतु, वह ह्रस्व ही रहेगा, लघु ही रहेगा। तो तगण पुनः भगण है, तभजा जगौग, भगण भगण का चिन्ह है, दीर्घ लघु लघु, उसके बाद जगण है, जगण का चिन्ह है, लघु दीर्घ लघु, पुनः लघु दीर्घ लघु, और अंत में दो गुरु वर्ण है, स्तुवंतु, वह जो है स्तुवंतु, तो स्तुवंतु में जो है वहां भी दोनों अक्षर दीर्घ हो जाएंगे। वंतु में जो आधा तु है वह तो लघु है, लेकिन जैसा आपको पूर्व में ही नियम बतलाया गया है कि विकल्प से अंत में छंद भंग न हो, उसके लिए उसको हम विकल्प से दीर्घ को लघु और लघु को दीर्घ कर सकते हैं। अन्य श्लोकों में भी आप इसी लक्षण को घटा करके, लक्षित करा करके आप अभ्यास करेंगे। इसके अन्य बहुत से सुंदर उदाहरण आपको आपके ग्रंथों में देखने को मिलेंगे, आपके पुस्तकों में देखने को मिलेंगे। अगले लक्षण की तरफ हम चलते हैं, छंद की तरफ चलते हैं। अगला छंद है पंद्रह अक्षरों वाला छंद। अभी हमने पूर्व के जो पढ़े वह चौदह अक्षर वाले छंद थे, अब हम पंद्रह अक्षर वाले छंद मालिनी छंद के विषय में पढ़ेंगे। मालिनी छंद किसे कहते हैं? यह भी एक सुंदर छंद है। इसका जो लक्षण है, ननमय युतेयम मालिनी भोगिलोकैः। अब ननमय युतेयम, यह इस छंद का जो प्रमुख गण जो है वह इन्हीं में है। ननमय युतेयम अर्थात नन नगण नगण मगण यगण यगण, ये पांच गण इसमें प्राप्त होते हैं। नगण नगण मगण यगण और यगण, यह पांच गण इसमें है। तो इसका जो लक्षण है, कह रहे हैं इस छंद के, मालिनी छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः नगण नगण मगण यगण और यगण आते हैं, और इसमें आठ और सात अक्षरों पर यति होता है। भोगी लोकैः, यति जहाँ है उसी के लिए यह संकेत है भोगी लोकैः। हमारे यहाँ सर्पों की, सर्पों आठ प्रकार के सर्प पाए जाते हैं। सर्पों में आठ सर्प प्रसिद्ध हैं। भोगी शब्द जो है वह सर्प के लिए प्रसिद्ध है। शेषनाग आदि जो सर्प हैं वह इन्हीं प्रसिद्ध सर्पों में इनकी गणना होती है। और लोकैः, लोक से तात्पर्य है सात लोक। पृथ्वी से ऊपर के जो लोक हैं वो सात लोक हैं, जिनका नाम है भू, भुवः, स्वः, मह, जनः, तपः और सत्यम। यह पृथ्वी से ऊपर के जो सात लोक हैं। तो यति कहाँ होगी, इसी को बतलाने के लिए इस भोगी लोकैः शब्द का प्रयोग किया गया है कि भोगी मतलब सर्प आठ है। तो इस छंद के प्रत्येक चरण में आठ और लोक अर्थात सात, आठ और सात अक्षरों पर यति होता है। यति अर्थात जहाँ जिह्वा स्वतः विश्राम कर ले, स्वतः रुक जाए। लक्षण में ही देखिए, लक्षण के ही उच्चारण में जिह्वा स्वतः आठ अक्षरों पर अपने आप रुक जाती है। न न मय युतेयम, तो न न मय युतेयम ये आठ अक्षर हैं। आप जब गणना करेंगे तो देखेंगे ये आठ अक्षर हैं। तो जिह्वा स्वतः ही आठ अक्षरों पर रुक जाती है। अगला है मालिनी भोगी लोकैः, अंत में यति है। तो मालिनी छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः नगण, नगण, मगण, यगण और यगण आते हैं और इसके प्रत्येक चरण के आठ और सात अक्षरों पर यति होता है। उदाहरण देखते हैं। बहुत ही सुंदर ये उदाहरण है, अभिज्ञान शाकुंतलम से लिया गया है। इसके प्रथम चरण में छंद को घटित कराया गया है कि न न मय युतेयम, न न अर्थात नगण, नगण के तीनों अक्षर लघु होते हैं, तो नगण पुनः नगण आया है, नगण उसके भी तीन अक्षर लघु हैं। नगण नगण न न मय य, मगण अर्थात जिसके तीनों अक्षर दीर्घ हो, तो दीर्घ का चिन्ह बना हुआ है। अनुविद्धम, विद्धम, विद्धस, विद्ध सै, ये जो है ये मगण का चिन्ह हुआ। न न म य, यगण का चिन्ह क्या है? लघु और अंतिम दो अक्षर दीर्घ है। पुनः यगण का चिन्ह है लघु दीर्घ दीर्घ। यह मालिनी छंद का लक्षण है और यही इस तरीके से इसको उदाहरण में घटित कराया गया है। अब इसके लय को देखते हैं। छंद का महत्वपूर्ण प्राण तत्व क्या है? एक तो उसके गण है, गणों का क्रम होता है, दूसरे उसके लय। अगर आप अन्य लयों में गाते हैं तो उसका छंद भंग हो जाएगा। यदि छंद भंग हो रहा है तो वह छंद उचित नहीं माना जाएगा। छंदों में उसके लयबद्धता बनी रहनी चाहिए, उसका लय भंग नहीं होना चाहिए। इसका लय है सरसिज मनुविद्धम शैवलेनापि रम्यम मलिनमपि हिमांसो लक्ष्म लक्ष्मीं तनोति। इयमधिक मनोज्ञा वल्कलेनापि तन्वी किमिव हि मधुराणां मंडनम नाकृतीनाम। मालिनी छंद का यह सुंदर उदाहरण है और यह मालिनी छंद का लय है। इस लय के माध्यम से भी आप छंदों की पहचान कर सकते हैं। अगले छंद की तरफ हम बढ़ेंगे। अगला छंद जो है वह सत्रह अक्षर वाला है, अर्थात इसके प्रत्येक चरण में सत्रह अक्षर हैं। तो आप स्वतः जोड़ लीजिए कि इसके चारों चरणों में मिला के अक्षरों की संख्या कितनी हो जाएगी। तो सत्रह अक्षर वाले जो प्रमुख छंद है उसमें शिखरणी छंद अन्यतम है और शिखरणी छंद छंदों का राजा, कई छंद हैं जो छंदों के राजा कहे जाते हैं, उसमें शिखरणी छंद का अन्यतम स्थान है। शिखरणी छंद का जो लक्षण है उसको देखते हैं। रसैरुद्रश्छिन्ना यमन सभलागह शिखरिणी। यह शिखरणी छंद का लक्षण है और छंद का जो लक्षण ही है उसके लक्षण को उसी में घटाया भी जा सकता है। छंदों की यह विशेषता है कि यह जो छंद का लक्षण किया गया है और जो बतलाए जाते हैं कि कौन-कौन से गणों का जो क्रम है, उन क्रमों को इनके लक्षणों पर ही जब लग, आप लगाएंगे तो देखेंगे वह अपने अर्थ को ही बतला रहे हैं। तो शिखरणी छंद के कहें यमन सभ लागह, कौन कौन से गण है? यमन, यगण, मगण, नगण, सगण, भगण और अंत में लघु और गुरु वर्ण। तो यमन सभ लागह यह जो है यही शिखरणी का मूल गण है। अब शिखरणी कहते किसको है? शिखरणी कहते हैं शिखर पर्वत का जो स्त्रीलिंग शब्द होता है उसको शिखरणी कहते हैं। और शिखरणी का जो बड़े पर्वतों के नीचे जो छोटे पर्वत होते हैं उनको शिखरणी कहा जाता है, शिखरी कहा जाता है। अब इसमें किन किन अक्षरों पर यति होता है? तो कह रहे हैं रसई रुद्रैश्छिन्ना, रस छह होते हैं और रुद्र हमारे यहाँ ग्यारह आदित्य पाए जाते हैं, रुद्रों की संख्या ग्यारह पाई जाती है। तो छठे और ग्यारहवें अक्षर पर यति होती है, अर्थात जिह्वा स्वतः छठवें अक्षर पर और ग्यारहवें अक्षर पर रुक जाती है। उदाहरण में ही देखते हैं कैसे इसको हम घटाए हैं। इसका उदाहरण है, यदा किंचिद्ज्ञोऽहं द्विप इव मदान्धः समभवं तथा सर्वज्ञोऽस्मि त्यभवदवलिप्तं मम मनः। यदा किंचित् बुध जन सकाशादवगतम तदा मूर्खोऽस्मीति ज्वर इव मदो में व्यपगतः। यह शिखरणी छंद का लय है। लक्षण को घटाते हैं कि यमन सभ लागह शिखरणी, यमन अर्थात यगण। यगण का जो चिन्ह है, लघु दीर्घ दीर्घ, मगण। मगण में तीनों अक्षर दीर्घ होते हैं, फिर नगण नगण के तीनों अक्षर लघु होते हैं, फिर सगण सगण के शुरू प्रारंभ के दो अक्षर लघु और अंतिम अक्षर दीर्घ होता है। यमन सभ भगण भगण का जो चिन्ह है वह है दीर्घ, लघु लघु और अंत में लघु और गुरु चिन्ह पाए जाते हैं। यह शिखरणी छंद का लक्षण हुआ। अन्य के तीन चरणों में आप स्वयं इस चिन्ह को घटित कराने का अभ्यास करेंगे और इसके अतिरिक्त अन्य श्लोकों में भी आप अभ्यास करने का प्रयास करेंगे। अगले छंद की तरफ़ बढ़ते हैं। अगला छंद है मंदाक्रांता छंद। कालिदास का सबसे महर्षि काली महाकवि कालिदास का सबसे प्रसिद्ध छंद माना जाता है और इसी छंद के आधार पर उन्होंने मेघदूतम जैसे ग्रंथ की रचना की थी, जिसमें केवल एकमात्र छंद मंदाक्रांता छंद है। इसी छंद को आधार बना के उन्होंने विरह काव्य मेघदूतम, विरह के रूप में मंदाक्रांता का प्रयोग उन्होंने किया है। मंदाक्रांता छंद का जो लक्षण है वह है मंदाक्रांताम बुधिर सन गैरमौ भनौ तौ गयुग्मम। इसके लय को हम आगे देखेंगे। कह रहे हैं मंदाक्रांताम बुधि सन गैरमौ भनौ तौ गयुग्मम, अर्थात मगण भगड़ गैरमौ गैरमौ में मगण हुआ, मगण भगण नगण तगण तगण और अंत में दो गुरुवर्ण हैं। तो गण कितने हैं पहले हम यही गणना कर लेते हैं। गण कितने हैं? मगण भगण नगण तगण तगण, अर्थात पांच गण ये हुए। तो एक गण में अगर तीन अक्षर है तो पांच गणों में पंद्रह अक्षर हुए और अंत में दो गुरुवर्ण होते हैं, तो ये दो गुरुवर्ण मिलके कितने हो गए? सत्रह अक्षर। तो मंदाक्रांता के प्रत्येक चरण में क्रमशः मगण भगण नगण तगण तगण और दो गुरुवर्ण होते हैं और इसमें चार, छह और सात अक्षरों पर यति होती है। उसके लिए उन्होंने क्या संकेत किया है? अम्बुधि। हमारे यहाँ विश्व में सागर चार पाए जाते हैं तो चार अक्षर पर यति होगी। रस, जो हम खाद्य पदार्थ, जो हम भोजन आदि करते हैं, इसमें जो रसों की संख्या पाई जाती है वो छः है, तो चार और छः। और नगैह, पर्वत कितने हैं? हमारे यहाँ प्रमुख पर्वतों की संख्या सात मानी जाती है, तो चार, छः और सात अक्षरों पर यति होता है।
इसके लक्षण को उदाहरण में घटित कराते हैं। उदाहरण है, यह मंदाक्रांता छंद का उदाहरण मेघदूतम का प्रथम श्लोक है। इसके प्रथम चरण में ही लक्षण को घटित कराया गया है। मगण में तीनों अक्षर दीर्घ हैं तो यहाँ देखेंगे आप चिन्ह में प्रथम मगण है, कश्चित कांता विरह गुरुड़ा स्वाधिकारात प्रमत्तः, तो मगण, फिर उसके बाद पुनः दीर्घ लघु लघु, पुनः लघु लघु लघु, आगे है दीर्घ दीर्घ लघु, पुनः दीर्घ दीर्घ लघु और अंत में दो गुरुवर्ण है। यही मंदाक्रांता का लक्षण है, यही मंदाक्रांता के गणों का क्रम है और यही क्रम अन्य तीन चरणों में भी आप घटित कराकर अभ्यास करेंगे। इसके लय को देखते हैं, बहुत ही सुंदर छंद है। इसका जो छंद गान है वह और सुंदर है। कश्चित कांता विरह गुरुणा स्वाधिकारात् प्रमत्तः शापेनास्तंगमित महिमा वर्षभोगेण भर्तुः। यक्षश्चक्रे जनकतनया स्नानपुण्योदकेषु स्निग्धच्छाया तरुषु वसतिं रामगिर्याश्रमेषु। यह इस छंद का लय है। अन्य लय भी है, आपको अभी एक लय पे इसका अभ्यास करने का प्रयास करना चाहिए। अगले छंद की तरफ बढ़ते हैं। अगला छंद है शार्दूल विक्रीडितम। शार्दूल कहते हैं सिंह को। सिंह का बच्चा जैसे उछलता कूदता रहता है, उसी प्रकार से इस छंद के भी लय में ऊपर नीचे लयों की जो विधा है उसको देखते हैं हम इसमें। प्रस्तुत छंद में यह छंद शार्दूल विक्रीडित छंद, यह 19 अक्षरों वाला छंद है। इसका लक्षण देखते हैं। सूर्यास्वैर्यदि मह सजौ सततगाह शार्दूल विक्रीडितम। सूर्य कितने हैं? बारह। हमारे यहाँ बारह आदित्य माने जाते हैं, ग्यारह तो रुद्र हैं। सूर्य की संख्या कितने आदित्य माने जाते हैं? बारह आदित्य। और सूर्य के अश्व कितने हैं? अश्व उनके सात हैं। इसके बारहवें और उन्नीसवें अक्षर पर यति होती है। तो इसके लक्षण क्या है? कौन गणों का क्रम क्या है शार्दूल विक्रीडित छंद में? तो मगण, सगण, जगण, सगण, तगण, तगण। अर्थात इसमें आप देखेंगे तो मगण, सगण, जगण, सगण, तगण तगण, एक, दो, मगण से एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, अर्थात इसमें छह गणों का समूह है। तो तीन से अगर आप इसमें गुणा करते हैं तो अठारह अक्षर हुआ और अंत में एक गुरुवर्ण होता है, तो यह उन्नीस अक्षरों का गण है। तो इस छंद के, शार्दूल विक्रीडित छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः मगण, सगण, जगण, सगण, तगण, तगण तथा अंत में एक गुरुवर्ण होता है और बारहवें एवं उन्नीसवें अक्षर पर यति होता है। यति अर्थात जहाँ जिह्वा स्वतः रुक जाए। ये एक बहुत बड़ा छंद है। इसको, इसको लक्षण को देखने का प्रयास करते हैं, लक्षण को घटलाने, घटाने का प्रयास। आपके पुस्तक में ये बहुत ही स्वस्ति वंदना है, स्वस्ति स्तोत्र है, जहाँ प्रत्येक विद्यालयों में इसका गान होता है। यह श्लोक है, या कुंदेन्दु तुषार हार धवला, या शुभ्रवस्त्रावृता, या वीणावरदण्डमण्डितकरा, या श्वेतपद्मासना, या ब्रह्माच्युत शंकर प्रभृतिभिर्देवैः सदा वंदिता, सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेष जाड्यापहा। यह इस छंद का लय है। अन्य लय में भी इस छंद का गान होता है। छंद में जो लक्षण का घटित है आप देखेंगे, लक्षण जो है सूर्या स्वैर यदि मह सजौ सतत गाह, मह अर्थात मगण, सजौ, सजौ का है सलगा लघु लघु दीर्घ, मगण के तीनों अक्षर दीर्घ होते हैं, सगण के प्रथम दो अक्षर लघु और अंतिम अक्षर दीर्घ होते हैं। फिर है मह सजौ स सतत गाह, पुनः है लघु दीर्घ लघु, पुनः लघु लघु दीर्घ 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 लघु दीर्घ दीर्घ लघु और अंत में गुरुवर्ण है। आप इसमें संयुक्ताक्षरों के पूर्ण के पूर्व के जो अक्षर हैं उनको भी दीर्घ किया गया है। नियम आपको पूर्व में बतलाए गए हैं। अन्य श्लोकों में भी आप इसी प्रकार से इन छंदों के गणों के क्रम को लगा करके इसको घटित कराने का अभ्यास करेंगे। सबसे महत्वपूर्ण चीज जो है छंद में वो यह है समवृत्त छंदों में कि छंदों के गणों के क्रम में आप परिवर्तन स्वयं से नहीं करेंगे। यदि आप गणों के क्रम में परिवर्तन कर देंगे तो छंद भंग हो जाएगा और छंद भंग होने पर छंद का उचित प्रयोग नहीं किया जा सकता। इसलिए छंद का जो प्राणभूत तत्व है उसके गण और गणों का क्रम। आशा है आप सभी लोगों को छंद अच्छे समझ में आया आया होगा। एक अन्य इस छंद का उदाहरण है, बहुत ही प्रसिद्ध उदाहरण है, वो है अभिज्ञान शाकुंतलम का श्लोक है। इसको भी आपको लय इसका बतलाने का अभ्यास कराते हैं। या सत्यद्य शकुन्तलेति हृदयं संस्पृष्टमुत्कण्ठया कण्ठस्तम्भितबाष्पवृत्तिकलुषा चिन्ताजडं दर्शनं वैक्लव्यं मम तावदि दृशमिदं स्नेहादरण्यौकसः पीड्यन्ते गृहिणः कथं नु तनया विश्लेषदुःख न वै। प्रस्तुत श्लोक में भी शार्दूल विक्रीडित छंद है। इसी तरीके से आप अन्य श्लोकों का भी अभ्यास करेंगे। धन्यवाद।